जो विपक्ष का नेता होता है उसका पावर जानते हैं कितना बड़ा होता है? जरूरत था शैडो कैबिनेट का, अब बना दिया किचन कैबिनेट। बहुत बेहतरीन चीज है। आप बताओ मित्र, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? याद रखिएगा, लोकतंत्र में सबसे बड़ा मंत्री कौन होता है? कैबिनेट। अब समझो ध्यान से, कैबिनेट मंत्री जो नेता विपक्ष होता है ना, नेता विपक्ष, जैसे बिहार में अभी नेता विपक्ष कौन है? तेजस्वी यादव, समझ में आ गया कि नहीं? उसी तरह केंद्र सरकार में नेता विपक्ष कौन है? हाँ, मतलब किसी को तुम बता देगा कि कुछ भी, संसद नेता प्रतिपक्ष, हाँ राहुल गांधी को ले गए, अब पिछली बार में नहीं थे नेता प्रतिपक्ष। तो नेता प्रतिपक्ष जो होता है ना, जो विपक्ष का नेता होता है, उसका पावर जानते हैं कितना बड़ा होता है? कैबिनेट मंत्री के बराबर। नेता विपक्ष का पावर कैबिनेट मंत्री के बराबर होता है। यानी अगर कोई विदेशी मेहमान आएगा, उसे अगर दावत पे बुलाएंगे प्रधानमंत्री, तो प्रधानमंत्री अपने लोकसभा अध्यक्ष को भी रखना होगा और नेता विपक्ष को भी रखना होगा। और जो पर, जो विदेशी राष्ट्रपति आया है, जिस विभाग से उसका साइन सिग्नेचर डील होना है, जो समझौता होना है, वो विभाग का मंत्री भी रहेगा। अब विभाग का रहे ना रहे उससे बहस नहीं है, जो विभाग रहेगा तो रहबे करेगा, लेकिन प्रधानमंत्री अकेले नहीं मिल सकते उससे, मतलब साइन वगैरह करना होगा ठीक है, लेकिन जो प्रोटोकॉल होगा मिलेगा वो सब किससे भी आके मिलेगा? विपक्ष के नेता से, समझा गया? और जो विदेशी मेहमान, अच्छा मोदी जी जाते हैं अमेरिका जाते हैं, अभी कुछ दिन पहले गए थे तो डोनाल्ड ट्रंप से मिले थे, जो बाइडेन वहां के प्रधानमंत्री है, राष्ट्रपति है जो बाइडेन। जो बाइडेन क्या है? राष्ट्रपति। और विपक्ष में कौन है? ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप, दोनों से जाके मिलते हैं। ऐसा नहीं केवल हमारे यहाँ, हर जगह है। और ये वो लोग बहुत इज्जत से मिलता है, क्योंकि भैया पलट के यही आएगा, नेता विपक्ष ही तो पलटता है यहाँ पे, जो ये दिखाता है कि देश किसी की बपौती नहीं है, वहां वो रहेगा वहां, समझ गया कि नहीं आ गया? तो नेता विपक्ष का पावर कितना होता है? कैबिनेट मंत्री के बराबर। किसके बराबर? कैबिनेट मंत्री के बराबर। अब कैबिनेट मंत्री से ऊपर कोई पद है नहीं है, सीधे प्रधानमंत्री है फिर, और राज्य में रहेगा तो मुख्यमंत्री। सारे अधिकारी किसके नीचे आएंगे? कैबिनेट मंत्री के। अब कितना बड़ तुम अधिकारी बन जाओगे, कैबिनेट मंत्री को क्या करना पड़ेगा? सर समझ में आ गया? किसी को कोई दिक्कत? कैबिनेट मंत्री समझ में आ गया? ब्रिटेन में हमारा हमसे लाख गुना बेटर एक व्यवस्था है, उसका नाम है शैडो कैबिनेट। तो कैबिनेट मंत्री तो होता ही है, उसमें एक शैडो कैबिनेट होता है। शैडो कैबिनेट मतलब कैबिनेट की परछाई, शैडो मतलब क्या होता है? परछाई, छाया मंत्री, क्या कहेंगे? छाया मंत्री। जैसे रेल मंत्री अपने यहाँ है अश्विनी वैष्णव है, तो वो क्या है? रेल विभाग के कैबिनेट मंत्री। तो वहां दो व्यवस्था है कि सरकार का एक आदमी रहेगा कैबिनेट मंत्री जो काम को करेगा, और इसी के ऑफिस में एक और बैठेगा, उसका नाम रहेगा शैडो कैबिनेट। तो एक रहेगा कैबिनेट, एक रहेगा शैडो कैबिनेट। हर विभाग का, ब्रिटेन में हर विभाग का जो सबसे सुप्रीम मंत्री होता है वो होता है एक कैबिनेट मंत्री, और उसी में कैबिनेट के बराबर पावर रखता है शैडो कैबिनेट। क्या? शैडो कैबिनेट आता है सरकार से और शैडो कैबिनेट आता है विपक्ष से। हर विभाग में विपक्ष का एक मंत्री होता है जो इक्विवेलेंट पावर रखता है किसके? कैबिनेट के। तो उसे क्या कहेंगे? Shadow cabinet. Bharat में शैडो कैबिनेट नहीं है, लेकिन अगर भारत में शैडो कैबिनेट रहता तो बहुत अच्छा रहता। किससे मीटिंग कर रहे हो, क्या कर रहे हो, उसे पता होना चाहिए यहाँ पर। और हकीकत में भाई तुम अपना घर बनाओ कोई दिक्कत नहीं है, अपना बिजनेस करो कोई दिक्कत नहीं, मंत्री हैं अगर आप तो आपका तो बपौती तो है नहीं। मंत्री का मतलब है आप पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं तो पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं तो नेता विपक्ष से क्यों छुपा रहे हैं? बात किसकी है? पब्लिक की है। और ब्रिटेन में यही है तो हर विभाग का तो भारत में हर विभाग का क्या होता है? कैबिनेट मंत्री जो सारे डिसीज़न लेता है, लेकिन भारत में शैडो कैबिनेट है, लेकिन ब्रिटेन में शैडो कैबिनेट किसे कहेंगे? छाया कैबिनेट। मैंगो क्या होता है? आम। हाँ? विपक्ष के मंत्री को क्या कहेंगे? शैडो कैबिनेट। बताइए अच्छा चीज़ है कि नहीं है? बहुत बेहतरीन चीज़ है। भारत में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? आप बताओ मित्र, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? आपकी बार शैडो कैबिनेट शैडो कैबिनेट। अब की बार क्या हो जाएगा? शैडो कैबिनेट शैडो कैबिनेट। किसी को दिक्कत? आगे बढ़े। शैडो कैबिनेट की व्यवस्था भारत में नहीं है। इससे इससे करप्शन रुकेगा कि नहीं? बहुत रुकेगा करप्शन, नहीं तो दोनों मिल के लूटेगा सब। दोनों मिल के लूटेगा सब तो आरोप नहीं लगा पाएगा सब। समझ में आ गया कि नहीं? वो उस पर आरोप लगाएगा, ये इसके ऊपर आरोप लगाएगा। और हम लोग ना जानते हैं, ढोलक की तरह पिटाते रहते हैं। हाँ, उससे आरोप लगाए, इससे आरोप लगाए। याद रखिएगा, लोकतंत्र में जिस चीज़ पर चर्चा होती है, सरकार वही काम कर रही होती है। जिस चीज़ पे चर्चा होगी, वही काम होगा। समझ में आ गया कि नहीं गया? बस, और कोई काम नहीं होगा लोकतंत्र में। जैसे आप देखिएगा, आपकी चर्चा होती है किसानों मतलब गरीबी के लिए तो पांच किलो भात मिल जाता है। गरीबी के लिए चर्चा होगी तो पांच किलो क्या मिल जाएगा? भात। महिलाओं के लिए चर्चा होगी तो महिलाओं का आरक्षण आ जाता है। दलितों की चर्चा होगी तो उनके लिए आरक्षण का मामला आ जाता है। जाति की बात होती है तो जातिगत जनगणना हो जाता है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो जिस चीज़ की चर्चा होगी वो काम होगा। लेकिन कभी नहीं सुनिएगा कि कोई पढ़ाई पे चर्चा कर रहा है तो पढ़ाई पे कोई काम नहीं होगा। कभी नहीं सुनिएगा कि कोई भी मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन की चर्चा हो रही है, कोई नहीं करेगा। समझ में आ गया कि नहीं? कितनों बड़ा इंडस्ट्री वाला है, समझ आ गया? एक इंडस्ट्री, एक बहुत बड़े इंडस्ट्री वाले से मिले थे, तो वो कह रहा था कि सर हम लोग को ना ज़मीन खरीदने में डर लगता है बिहार में, जो फैक्ट्री वाला था, क्योंकि उसको ज़मीन खरीदना होगा सौ एकड़, दो सौ एकड़, तब ना उसमें फैक्ट्री लगाएगा। कह रहे सर हम लोग को डर लगता है। रीजन क्या है ना, जो गुंडे मवाली आते हैं वो हमें पता है कि वो जो राजनीतिक इसका कनेक्शन है, राजनीतिक कनेक्शन है, तो हमें राजनीति का सहारा नहीं लेंगे तो वो मेरा फैक्ट्री नहीं चलने देगा। जाता क्या है, किसी को मार दिया तो श्रद्धांजलि देके चलाएँगे, नहीं समझे? पटना से टाटा हॉस्पिटल लौटा है, टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल जानते हो, पटना में खोल रहा था कैंसर हॉस्पिटल, पटना से लौटा है, मुजफ्फरपुर में गया है। ऐसा न धगिया ऐसा पटना से कहाँ जाके गिरा? मुजफ्फरपुर। खाली भोंपू की तरह हम लोग चिल्लाते हैं फैक्ट्री नहीं है, फैक्ट्री नहीं है। हद तो है कि हम लोग उसको इतना उसको टॉर्चर करके रख देगा, सो कहाँ आएगा तुम्हारे पास? आप खुद से सोच के देखिए यहाँ पे। और अपने यहाँ एक कल्चर है, अगर कोई जमीन खरीदने आ रहा है तो जमीन की वैल्यू अगर मान के चलिए, मान के दोनों ओर है, अगर किसी को मजबूरी है ना तो खरीदने वाले भी सोचेगा कितना दबा के खरीद ले। अब बेचने वाले को सोचेगा अगर खरीद, मान के चलिए हमें जमीन खरीदना है और सामने वाले को लग गया कि इनको बहुत मजबूरी है, तो बीस रुपया का चीज वो सोचेगा अस्सी रुपया में बेच दे। और उल्टा भी होता है, अगर किसी की बेटी उटी की शादी उसको इमरजेंसी में पैसा लेना है तो बीस रुपया को सोचेगा दो रुपया में खरीद। ये भी चीजें बहुत ज्यादा होती है। अपने यहाँ इतना व्यवस्था नहीं है, बहुत क-, मतलब अजीब लेवल का है यहाँ पे। यहाँ पर ना मतलब उसी से नहीं टॉर्चर वही नहीं हो रहा है जिसके पास कुछ नहीं है। मान के चलो तुम्हारे पास कोई बहुत बड़ा गुंडा आएगा कौन चीज के लिए, तुम्हारे घर से पांच किलो भात ले जाने हैं, उस उस लेवल का तो रहना चाहिए ना यहाँ पर। तो बताइए शैडो कैबिनेट तो समझ में आ गया? भारत में है शैडो कैबिनेट, भारत में है किचन कैबिनेट, भारत में है क्या है किचन कैबिनेट। मंत्री के रिश्तेदार संबंधी चमचा बेलचा को हम लोग किचन कैबिनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? किचन कैबिनेट। मंत्री जी के यहाँ से बोल रहे हैं भाई काम हो जाएगा, वो क्या है? Kitchen cabinet. अरे जरूरत था शैडो कैबिनेट का, अब बना दिया किचन कैबिनेट। तो देखिएगा ना, मंत्री कभी भी बहुत बड़ा, मतलब मंत्री जो होता है ना वो मेहनत करके वहां तक पहुंचा है, वो ज्यादा नहीं ऐठेगा। उसके नीचे ही जो चमचा बेलचवा होते हैं सब ना, ये बड़ी ज्यादा उड़ते हैं सब। किसी भी मंत्री के यहाँ देखना, मंत्री जी के यहाँ से सोना बैठना होता है, समझ में आ गया कि नहीं हटना है, उठना बैठना होता है, सोना भी होता है, यही सब कहेगा सब वहाँ पे। तुम चोट्टा कहीं का मंत्री जी के यहाँ कौन चीज जाके कर रहा है यहाँ पे, नहीं समझ में आ गया? तो वो क्या कहेगा कि हम कैबिनेट क्या है, किचन कैबिनेट। किचन कैबिनेट समझ में आ गया? तो बताइए हमें जरूरत थी किसकी? शैडो कैबिनेट। किसकी जरूरत थी? शैडो कैबिनेट की। हो गया क्या चीज? Kitchen cabinet. तो मंत्री के रिश्तेदार सगे संबंधी क्या कहलाते हैं? यही सबसे ज्यादा तांडव करते हैं। सबसे ज्यादा तांडव कौन करेगा? Kitchen cabinet. आगे बढ़ जाए, नाम तो ठीक मिला है किचन कैबिनेट, नाम क्या मिला है? ठीक मिला है। क्या नाम है? Kitchen cabinet. कोई दिक्कत है किसी को? किचन कैबिनेट समझ में क्या? खाना बनाने के लिए। आ? किचन का मतलब होता है किचन तक एक्सेस केवल परिवार के सगे संबंधी को होता है। आपके यहाँ कोई मेहमान आएगा तो किचन में नहीं घुस जाएगा, किचन का एक्सेस सबको नहीं होता। तो रिश्तेदार सगे संबंधी आके राजनीति को चौपट कर देते।